नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे SSC का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जो आपके अब सीधे डिपार्टमेंट के थ्रू होता है, उसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होता है, क्या प्रोसेस होता है। एक कमेंट आया था कि इसमें OBC सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन कब और कैसे होता है, तो इसी चीज़ के ऊपर बात करेंगे कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्पेशली OBC और आपका जो पुलिस वेरिफिकेशन, जो आपका करेक्टर सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन होता है, वो कैसे होता है और उसका क्या कंप्लीट प्रोसीजर है, इस वीडियो में आपको इस चीज़ पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे कमेंट पे एक बात करना चाहूँगा कि सर यहाँ पे जो कमेंट किया गया था कि सर प्लीज़ मेरा ये डाउट क्लियर कर दो, OBC सर्टिफिकेट कब वेरीफाइड करता है डिपार्टमेंट, मतलब ज्वाइनिंग के बाद या उससे पहले, प्लीज़ बताओ। यहाँ पे जो इनकी क्यूरी है यही OBC को लेकर कि OBC का वेरिफिकेशन कब होता है, पहले होता है या बाद होता है। देखिए जो OBC का पहले तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो उसमें तो आपका चेक किया जाएगा, लेकिन उसका वेरिफिकेशन आपका ज्वाइनिंग के बाद ही होता है। ओके, ये तो आपने समझ लिया। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट बात है कि OBC का वेरिफिकेशन कैसे होता है। इन द केस यदि आपने किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ की है, सर्टिफिकेट में कोई भी आपने क्या कर सकते हैं उसको जालसाजी किया है, तो कब आप पकड़े जा सकते हैं, वो चीज़ आपको यहाँ पे समझना होगा। तो ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये क्रूशियल डेट से बचने को लेकर किसी भी तरीके का आप छेड़छाड़ ना करें, जो सर्टिफिकेट जेन्युइन तरीके से है वही बनाएं। तो मैं आपको यही सलाह देना चाहूँगा। अब यहाँ पर समझते हैं कि आपका वेरिफिकेशन कैसे होता है। चाहे आपका एकेडमिक डिग्री का वेरिफिकेशन हो या आपका पुलिस वेरिफिकेशन हो या आपका OBC हो या EWS हो, सबका वेरिफिकेशन बाई पोस्ट होता है, मतलब पोस्ट ऑफिस के थ्रू ही, लेटर के थ्रू ही ये चीज़ होता है। OBC की बात करूँ तो स्पेशली आपके ज़िले में ये लेटर आएगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास, वहाँ से आपके अंचल में जाएगा, मतलब आपने जिस प्रखंड से OBC आपने वहाँ पर सबमिट किया है वहाँ पर जाएगा, वहाँ पर रिटर्न जाएगा, वहाँ पर उधर से लिख कर भेजा जाएगा कि हाँ ये सर्टिफिकेट जेन्युइन है, इसकी प्रमाण पत्र संख्या ये है, निर्गत इस तिथि को किया गया है। ऐसे आपको लिख कर यहाँ पर जो आपके CO होते हैं, सर्कल ऑफिस अफसर होते हैं, उनके स्टाम्प के साथ आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास भेजा जाएगा, उसके बाद आपको डिपार्टमेंट भेजा जाएगा। ये OBC का वेरिफिकेशन होता है। लगभग आपके ज्वाइनिंग से छः मंथ के अंदर ये चीज़ें करवा ली जाती है। ये डिपार्टमेंट में डिपेंड करेगा कि आपका डिपार्टमेंट कब करवाता है। उसी तरीके से मैं बात करूँ पुलिस वेरिफिकेशन का, तो सेम प्रोसेस है। आपके ज़िले के एसपी एसपी के ऑफिस में आपका लेटर आएगा, उसके बाद आपके थाने में जाएगा और वहाँ से आपको लिख कर भेजा जाएगा। ये जो वेरिफिकेशन होता है एक साल के अंदर यहाँ पे करवा लिया जाता है। मैक्सिमम मैंने देखा है कि दो तीन मंथ के अंदर ही सारी वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पूरी कर ली जाती है। तो इसमें एक चीज़ यही आपको ध्यान देना है कि सर्टिफिकेट आपको किसी भी तरह का गलत नहीं देना है। जो भी यदि आपने सर्टिफिकेट में बाद में सुधार करवाया होगा तो जहाँ से आपने बनवाया होगा वहाँ के रजिस्टर पर अपना जो मॉडिफिकेशन है वो सारी चीज़ें मेंशन करवा लेनी होगी, क्योंकि आपका जो सारा डेटा होता है आपने जहाँ से बनवा रखा है वहाँ के रजिस्टर में सब चीज़ मेंशन होता है। अब एक चीज़ ये चीज़ होती है कि मैंने ऑनलाइन बनवाया है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आपने ऑनलाइन बनवाया है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यदि आपने इसके एनेक्सर मतलब जो फॉर्मेट दिया गया है वो ऑफलाइन बनता है उसमें बनवाया है तो वो चीज़ आपका रजिस्टर में मेंटेन होती है। अगर मान लीजिए इन केस आपने बाद में किसी भी तरीके से अपने से छेड़छाड़ किया है तो आप पकड़े जाएंगे, ये चीज़ आपको ध्यान देना होगा। I hope मैंने OBC संबंधित आपके जो डाउट थे वो क्लियर कर दिया है। तो चलिए वीडियो को ही समाप्त करते हैं। Thanks for watching this video.